Hello friends, welcome back in Mission High Nursing online classes. मेरा नाम है रवि और इस वक्त आप मुझे सुन रहे हो मिशन हाई नर्सिंग के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, जहां पे अपन Rajasthan CHO 2020 का पेपर डिस्कस कर रहे थे। फर्स्ट पार्ट अपन ने डिस्कस कर लिया 50 क्वेश्चंस। आज अपना पार्ट सेकंड रहेगा जिसमें अपन नेक्स्ट और जो रिमेनिंग 50 क्वेश्चंस है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51, विश्व की जनसंख्या, कितनी जनसंख्या भारत में रहती है? विश्व भर की जो टोटल टोटल पॉपुलेशन है उसमें से भारत की कितनी जनसंख्या, कितनी प्रतिशत है भारत की जनसंख्या? करेक्ट आंसर is C, लगभग 17%। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पीने के पानी में फ्री रेजिडुअल क्लोरीन की मात्रा कितनी होनी चाहिए? क्लोरीन जो है वो पानी में आवश्यक रहता है और उसकी एक निश्चित डोज रहती है, वो कितनी होती है? यदि उससे ज़्यादा है तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो देखिए करेक्ट आंसर is B, 0.5 to 0.8 mg पर लीटर होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना 53, भारत में पॉपुलेशन पॉलिसी यानी राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब लागू की गई? करेक्ट आंसर 52, 1952 में नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी जो है वो स्टार्ट की गई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य mission, national rural health mission का शुभारंभ कब किया गया? तो देखिए एनआरएचएम का शुरुआत जो है वो सन 2005 में किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आशा, सबसे पहले तो अपने को फुल फॉर्म ही ध्यान में रहने चाहिए, एक्रीडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविटिस्ट। आशा की फुल फॉर्म क्या है? Accredited social health activist. ASHA सहयोगिनी सामान्यतः कितनी आबादी के लिए सेवाएं प्रदान करती है, यानी कितनी आबादी पर आशा की पोस्टिंग रहेगी? करेक्ट आंसर is B, 1000 आबादी पर। चलिए
अब सी एच ओ और स्टाफ नर्स बनना हुआ बिल्कुल आसान। जी हाँ, क्योंकि अब मिशन हाई लेकर आया है स्टूडेंट्स की first choice mission C H O two point O second edition, जो सभी राज्यों द्वारा आयोजित सी एच ओ और स्टाफ नर्स की भर्ती परीक्षा के लिए भारत की पहली प्रमाणित गाइड है। ऑर्डर करें अमेज़न एंड फ्लिपकार्ट से।
नेक्स्ट क्वेश्चन 56, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी का भारत से उन्मूलन हो चुका है? उन्मूलन का मतलब होता है, मैंने बता दिया पहले भी, इराडिकेशन। करेक्ट आंसर is नारू रोग, गुनिया वर्म डिजीज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन 57, जन्म तथा मृत्यु पंजीकरण अधिनियम birth and death registration act 1969। तो सबसे पहले तो अपने को यही ध्यान में रखना है कि बर्थ और डेथ का जो रजिस्ट्रेशन एक्ट है वो कब स्टार्ट हुआ था? उन्नीस सौ सिक्सटी नाइन, उनहत्तर में। के अनुसार जन्म का पंजीकरण कितनी अवधि में करवा लेना चाहिए? आफ्टर बर्थ बच्चे का रजिस्ट्रेशन कितने दिनों के भीतर करवा लेना चाहिए? सिंपल क्वेश्चन है, वन लाइनर है, ये आपको आंकड़े जो है वो ध्यान में रखना है। तो करेक्ट आंसर is 21 days. ठीक है, चलिए, और आजकल लड़के और लड़की की शादी के लिए जो एज मानी जाती है वो भी कितनी मानी जाएगी दोनों की? 21 साल। पहले लड़का अठारह, लड़का 21 साल का और लड़की 18 की होनी चाहिए थी, लेकिन आजकल लड़का हो चाहे लड़की हो दोनों समान है, दोनों की शादी के लिए एज 21 वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58, मीजल्स वैक्सीन का रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या रहेगा? सिंपल सा क्वेश्चन है, यदि आप नर्सिंग के विद्यार्थी हो तो आपको ये क्वेश्चन आने चाहिए, इंपॉर्टेंट है। मीजल्स वैक्सीन का रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या रहेगा? तो मीजल्स वैक्सीन का रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन सबकुटेनियस लगती है मीजल्स की वैक्सीन। ठीक है, मीजल्स की वैक्सीन हमेशा क्या लग, कैसे लगेगी? सबकुटेनियसली लगेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 59, एक वयस्क आदमी का सामान्य बॉडी मास इंडेक्स बीएमआई कितना होना चाहिए? एक वयस्क, वयस्क इंडिविजुअल है, उसका बॉडी मास इंडेक्स बीएमआई कितना होना चाहिए ये पूछा है। सिंपल सा क्वेश्चन है। तो नॉर्मली 20 से 25 के बीच में रहना चाहिए। बीएमआई क्या है? वेट अपॉन हाइट जो है वो भी मीटर में का स्क्वायर, वेट में हाइट मीटर में, ठीक है, वेट में हाइट का भाग लगाना है और हाइट भी किसमें होनी चाहिए? मीटर में होनी चाहिए। और यदि ये कितनी आ रही है, 20 से 25 के बीच में आ रही है तो दैट इज़ नॉर्मल. यदि 25 से ज़्यादा जा रही है तो इंडिविजुअल ओबेसिटी में रहेगा, और यदि 19 से कम है तो इंडिविजुअल जो है वो डिक्रीज वेट लॉस की कैटेगरी में रहेगा। ठीक है, माल न्यूट्रिशन जिसको अपन बोलते हैं उसमें रहेगा। क्वेश्चन नंबर 60, बच्चों में दस्त रोग के इलाज के लिए ओआरएस के साथ निम्नलिखित में से क्या दिया जाता है? ओआरएस के साथ हमेशा जिंक की टेबलेट दी जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 61, प्रसवोत्तर यानी पोस्टपार्टम पीरियड में प्रसवोत्तर रक्तस्राव पोस्टपार्टम हेमरेज, बेबी डिलीवर हो चुका है, उसके बाद में यदि मदर को हेमरेज हो रखा है, पोस्टपार्टम हेमरेज है, तो कौन सी दवा काम में ली जाती है? पोस्टपार्टम हेमरेज के मैनेजमेंट के लिए कौन सी दवा काम में लेंगे? डायरेक्ट ये क्वेश्चन आपको देखिए, ये वो क्वेश्चन है, यदि आपको ये क्वेश्चन पढ़ते ही सीधा दिमाग में आंसर हिट नहीं हुआ तो आप गलत कर बैठोगे।
ठीक है, अब कई बच्चे सोचेंगे मिथार्जिन, लेकिन ये जो मिथार्जिन है that is not included in postpartum haemorrhage, ये आंसर आपका गलत हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर पोस्टपार्टम हेमरेज को प्रिवेंट करने के लिए ऑलवेज यूज ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन, ठीक है, पिटोसिन या इसको अपन सिंटोसिनोन भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62, प्रसव की संभावित तिथि एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी पता लगाने के लिए पिछली माहवारी लास्ट मेंस्ट्रुएशन के पहले कितने दिन जोड़ने चाहिए? सिंपल सा क्वेश्चन है, एलएमपी के साथ कितने दिन जोड़ने चाहिए? यदि अपने को एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी पूछा है, प्रसव की संभावित तिथि, क्वेश्चन को आराम से पढ़िए पहले क्या पूछना चाह रहे हैं। एलएमपी में आप क्या जोड़ोगे? एलएमपी में आप 9 मंथ और 7 डेज आप ऐड करोगे, तब जाकर के आपको एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी जो है वो मिल जाएगी कि इतनी तारीख को जो है वो डिलीवरी होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 63, गर्भवती महिला में सामान्य श्वसन दर नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट कितनी होनी चाहिए? सिंपल क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। गर्भवती महिला में 18 से 20 प्रति मिनट के हिसाब से यदि रेस्पिरेशन रेट है तो that is normal, ठीक है। यदि इंडिविजुअल की बात करें नॉन प्रेगनेंसी, तो नॉन प्रेगनेंसी की कंडीशन में 12 टू 20 ब्रीथ पर मिनट के हिसाब से रहनी चाहिए, that is normal, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना 64, फिटोस्कोप से फिटल हार्ट साउंड गर्भधारण की कितनी अवधि के बाद सुनी जाती है? फिटोस्कोप से अपन फिटल हार्ट रेट जो है उसको हेयर कर रहे हैं, सुन रहे हैं, तो आफ्टर जैसे ही मदर, एक मदर जो है वो जेस्टेशनल पीरियड में है, प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है उसने, तो गर्भधारण के बाद में कितनी अवधि के बाद आप फिटोस्कोप की सहायता से फिटल हार्ट साउंड सुन पाओगे? तो फिटोस्कोप की सहायता से अपन 20 सप्ताह पर फिटल हार्ट साउंड सुन सकते हैं। और यदि डॉपलर अल्ट्रासाउंड की बात हो रही है तो आप 10 वीक पर भी इस यंत्र से सुन सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, WHO के अनुसार रक्त में हीमोग्लोबिन एचबी की मात्रा कितने से कम होने पर गर्भवती महिला को एनीमिक कहा जाएगा? सिंपल सरल क्वेश्चन है। एचबी कितने से कम होगा कि प्रेग्नेंट वुमेन को अपन एनीमिया की कैटेगरी में इंक्लूड करेंगे। 11 से यदि एचबी कम हो रहा है तो that include in anaemic condition. Next question number 66, IUCD का क्या तात्पर्य है? फुल फॉर्म पूछ लिया मैंने, बार बार रिपीट किया आपको, फुल फॉर्म आपको आनी चाहिए। बहुत सारी फुल फॉर्म है जो कि जिनकी शॉर्ट फॉर्म देगा अगला और आपको फुल फॉर्म पूछेगा। Intra uterine contraceptive device, option C is correct answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना सिक्सटी सेवन, सामान्यतः फीटल हार्ट रेट कितनी होनी चाहिए? One twenty to one sixty, average यदि पूछ ले तो वन फोर्टी होनी चाहिए। ठीक है, चलिए देखिए <clears throat> जो बच्चे Rajasthan CHO की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूं मैं। मिशन हाई नर्सिंग की यदि अपने को थ्योरी क्लासेस, थ्योरी जो अपने को पढ़नी है या फिर अपने को एमसीक्यूज पढ़ने हैं तो उससे संबंधित मिशन हाई नर्सिंग की गाइड आपको ईजिली अमेजोन या फिर फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल हो जाएगी। ये जो गाइड है, इस गाइड में इसको आप अपने घर पे बैठे अमेजोन या फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर सकते हो और इस गाइड में आपको कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा Rajasthan CHO से संबंधित। यदि आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको वन लाइनर्स, इसमें एमसीक्यूज, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, वो भी हिंदी भाषा में ये आपको मिल जाएंगे। इजीली आप अपने घर बैठे मंगवा सकते हो। ठीक है, और सारा का सारा कंप्लीट नर्सिंग का सिलेबस इस गाइड में इंक्लूड किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, प्रत्येक प्रसव पूर्व जांच में निम्नलिखित जांचें की जानी चाहिए। प्रसव से पूर्व कौन सी जांचें जो है वो करनी चाहिए, असेंशियल रहती है, ये पूछा अगले ने। तो देखिए option A is correct answer, haemoglobin, urine, sugar और H C G, H I V, S C V और वी डी आर एल, ये जांचें होनी चाहिए। सिक्सटी नाइन, एक गर्भवती महिला को चार माह के गर्भ पर टिटनेस टॉक्सोइड टीटी का पहला टीका लगा गया था। अब आठवें माह में जांच हेतु आई है। आप टीटी के बारे में क्या निर्णय लेंगे? एक महिला है, इसको फोर्थ मंथ पर जेस्टेशनल पीरियड के दौरान चौथे माह पर टिटनेस का टीटी का प्रथम टीका लगा था। अब वो आठवें मंथ पे आई है, है ना। तो आप टीटी के बारे में क्या निर्णय लेंगे, किस प्रकार से टीटी का इंजेक्शन लगाएंगे आप, या लगाएंगे या नहीं लगाएंगे? तो देखिए बिल्कुल लगाएंगे, टीटी का दूसरा टीका लगा देंगे मदर को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना सेवेंटी, हीमोग्लोबिन की मात्रा जांचने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? सिंपल क्वेश्चन है, N A O C L, sodium oxychloride. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, गर्भवती महिला को कौन-कौन से संक्रमणों के लिए जांचना चाहिए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। H I V, hepatitis B and syphilis के लिए उसको टेस्ट कर लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि इन डिजीज़ की ससेप्टिबिलिटी ज़्यादा रहती है, एक वुमेन जो है वो वल्नरेबल रहती है इन डिजीज़ के लिए। नेक्स्ट सेवेंटी टू, पार्टोग्राम में अलर्ट लाइन और एक्शन लाइन के बीच में कितने घंटों का अंतराल होना चाहिए?
ये बहुत बार क्वेश्चन सेंट्रल गवर्नमेंट में भी पूछा गया है, स्टेट गवर्नमेंट में तो पूछा ही गया है। मिनिमम फोर आवर्स, चार घंटे का अंतराल अंतराल जो है वो गैप होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी थ्री, जन्म के कितने समय बाद नवजात शिशु को स्तनपान ब्रेस्ट फीडिंग स्टार्ट करवा देना चाहिए? जितना जल्दी हो सके, एज फार एज पॉसिबल, एक घंटे के भीतर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी फोर, सामान्यतः नॉर्मल प्रसव में औसतन कितना खून बह जाता है? How much blood loss in normal delivery? Minimum 500 ml जो है वो ब्लड जनरली बह जाता है। बायोमेडिकल वेस्ट रूल के अनुसार प्लेसेंटा को कौन सी थैली में डिस्कार्ड किया जाता है? Yellow bag. Human anatomical waste को ऑलवेज अपन, या फिर इन्फेक्टेड वेस्ट को ऑलवेज अपन येलो बैग में डालेंगे। सेवेंटी सिक्स, भारत में मातृ मृत्यु का सबसे प्रमुख कारण क्या है? वही ब्लीडिंग। ठीक है, क्या रहेगा? ब्लीडिंग। प्रेगनेंसी या डिलीवरी के दौरान यदि ब्लीडिंग हो रहा है तो हाइपोवोल्यूमिक शॉक, हाइपोवोल्यूमिक शॉक के कारण मदर की डेथ हो सकती है, ये मेन कारण रहता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना सेवेंटी सेवन, असुरक्षित यौन संबंध अनप्रोटेक्टेड कोइटस के बाद कितने समय के भीतर आपातकालीन गर्भ निरोधक गोली लेने से गर्भ ठहरने की संभावना कम होती है? मिनिमम सेवेंटी टू आवर्स। ठीक है, एन सेवेंटी टू नाम से पिलाती है। चलिए सेवेंटी एट, प्रसवोत्तर बाध्याकरण पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन प्रसव के कितने समय पश्चात किया जाना चाहिए? तो चौबीस घंटे से सात दिन के भीतर भीतर पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन जो है ये किया जा सकता है। ठीक है, जिसमें ये किसका मेथड है? ये कॉन्ट्रासेप्शन का मेथड है। कौन सा मेथड है? कॉन्ट्रासेप्शन का पोस्टपार्टम स्टेरिलाइजेशन मेथड है। चलिए नेक्स्ट सेवेंटी नाइन, वेसेक्टोमी के बाद कितने समय तक किसी को परिवार योजना का अन्य तरीका इस्तेमाल करना चाहिए? एक इंडिविजुअल है जिसकी वासा डेफरेंस मेल पर्सन में स्टेरिलाइजेशन, परमानेंट स्टेरिलाइजेशन का तरीका है वैसेक्टोमी, जिसमें वासा डेफरेंस जो है सीमन ले जाने वाली डक्ट, इसको कट कर दिया जाता है। इसके बाद में कब तक, कितने दिनों तक एक दूसरा तरीका जो है वो साथ में स्टेरिलाइजेशन के लिए यूज किया जाता है।
करेक्ट आंसर बी, क्योंकि तीन महीने तक इंडिविजुअल जो है उसमें ट्रैक्ट में उसका जो रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है उसमें स्पर्म जो है वो लाइव रहते हैं, ठीक है। तो इसलिए तीन महीने तक एक्स्ट्रा कॉन्ट्रासेप्शन का मेथड जो है वो अपनाया जाता है। कब? वेसेक्टोमी के बाद में। क्वेश्चन 80, लेवोनोर्जेस्टेरोल एल एन जी इसका शॉर्ट फॉर्म है। Levonorgestrel IUCD intrauterine contraceptive device को कितने समय में बदल लेना चाहिए? आईयूसीडी की बात कर रहे हैं, आईयूसीडी को कितने समय में बदल लेना चाहिए? पाँच समय बाद बदल लेना चाहिए। आने को तो दस साल की भी आती है, लेकिन अपने को मिनिमम पाँच समय के बाद इसको पाँच साल के बाद चेंज कर लेना चाहिए। Question number eighty one, N E T E N northios norethisterone enanthate गर्भधारण से कितने समय के लिए बचाता है? ये इंजेक्शन है net E N, N E T E N, ये जनरली दो माह तक अपने को प्रिवेंट करता है प्रेगनेंसी से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82, आईयूसीडी का सबसे अधिक पाया जाने वाला प्रतिकूल प्रभाव, साइड इफेक्ट क्या रहता है? तो आईयूसीडी से एक्सेसिव ब्लीडिंग जो है उसका रिस्क रहता है, ठीक है, तो excess menstrual flow. Next question number 83, HIV संक्रमण पता लगने के लिए कौन सी तकनीक अपनाई जाती है? वेस्टर्न ब्लॉट या फिर एलाइजा, ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है ये। एलाइजा या फिर western blot is the confirmatory examination for the HIV infection. 84, किशोरावस्था में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली पोषण संबंधी कमी कौन सी है? तो देखिए सभी ने सुना होगा आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। किशोर किशोरियों के लिए सरकार ने टेबलेट्स भी स्टार्ट की रखी कर रखी है, पिल्स। बॉयज़ के लिए ब्लू पिल और फीमेल्स के लिए पिंक पिल्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना 85, विश्व में किशोरावस्था में मृत्यु का सबसे बड़ा कारण क्या है? देखिए यही कारण है एनीमिया, ठीक है। लेकिन यदि ये, ये अपना फर्स्ट प्रेफरेंस रहेगा, यदि ये नहीं हो तो आपको फिर सड़क दुर्घटना भी अपन कर सकते हैं। चलिए तो देखिए ये है मिशन हाई नर्सिंग की। अपने को यदि सी एच ओ का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अपन अमेजोन या फिर फ्लिपकार्ट पर जा कर के दोनों ही वेबसाइट्स पर जाकर के अपन मिशन हाई की थ्योरी की या फिर एमसीक्यूज़ की बुक अपन ऑर्डर कर सकते हैं। इन बुक्स में कंप्लीट नर्सिंग से संबंधित थ्योरी आपको सिंपल वे में मिलेगी, एकदम इजी सरल हिंदी भाषा में आपको थ्योरी अवेलेबल हो जाएगी। और किसी भी एग्जामिनेशन के लिए देखिए, स्टेट गवर्नमेंट के एग्जामिनेशन से तो अपने को थ्योरी तो क्लियर अपने को फर्स्ट प्रायोरिटी में रहती है, थ्योरी अपनी क्लियर होनी चाहिए। तो ये जो गाइड है यहाँ पे आपको करंट स्टेटिस्टिक्स, करंट डाटा, जितना भी इंफॉर्मेशन है जो कि इस एग्जामिनेशन को, इसका पैटर्न को देखते हुए इस गाइड को प्रिपेयर किया गया है। तो ये अपन ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। और यदि नॉन टेक्निकल, यदि जितने भी नर्सिंग के बाहर के सब्जेक्ट हैं जो कि एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो उसके लिए ये जो किताब है मिशन नॉन टेक, इस नाम से अपन ऑनलाइन अमेज़ोन या फिर फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर सकते हैं। चलिए, और अधिक जानकारी के लिए हमारे ये जो नीचे नंबर दिए गए हैं इन पे आप संपर्क भी कर सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 86, टेस्टोस्टेरोन एक हार्मोन है जो पाया जाता है, किन में पाया जाता है ये पूछा अगले ने। तो ये हार्मोन पुरुषों तथा महिलाओं दोनों में पाया जाता है, ये गलती मत कर देना केवल पुरुषों में। ठीक है, चलिए, किशोर बालक बालिकाओं में डीवॉर्मिंग के लिए अल्बेंडाजोल की डोज कितनी रहती है? अल्बेंडाजोल एक डीवॉर्मिंग एजेंट है, तो किशोर बालक बालिकाओं में इसकी कितनी डोज रहती है ये पूछा अगले ने। तो 400 hundred M G O D H S, ठीक है, स्लीपिंग आवर्स में देना है, ओ डी वंस अ डे ध्यान में रखना है। ठीक है, 400 सौ M G. Next question eighty eight, गैर संक्रामक रोग नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज क्या होती है? एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संपर्क द्वारा नहीं फैल फैलती है। ठीक है, क्या होती है? नॉन कम्युनिकेबल डिजीज जो संपर्क से नहीं फैलती है वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज है, जो संपर्क से फैल जाती है वो कम्युनिकेबल डिजीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी व्यक्ति वयस्क व्यक्ति का सामान्य रक्तचाप नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना रहता है? तो 132 139 और 82 89। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुमेह डिजीज डायबिटीज मेलाइटस के रोगी में प्रमुख लक्षण क्या पाया जाता है? थ्री पी, ये तीनों के तीनों पाए जाते हैं, पॉलीयूरिया, पॉलीडिप्सिया, पॉलीफेजिया। तो करेक्ट आंसर is D.
सामान्य व्यक्ति में H B A one C sugar के लिए जांच की जाती है ये की मात्रा कितनी होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत बार एग्जामिनेशन में रिपीट हुआ है। तो लेस देन सिक्स परसेंट, छः प्रतिशत से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वयस्क में रैंडम ब्लड शुगर कितनी मात्रा में से मधुमेह डायबिटीज मेलाइटिस का संदेह होना चाहिए? रैंडम ब्लड शुगर यदि कितने से क्रॉस कर जाए कि अपन उसको डायबिटीज मेलाइटिस में इंक्लूड करेंगे? लेस, तो यदि रैंडम ब्लड शुगर जो है वो 200 से अधिक चला जाए तो उसको अपन डीएम डायबिटीज मेलाइटिस में इंक्लूड करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुमेह डायबिटीज मेलाइटिस की सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली जटिलता क्या है? तो इसके क्या कॉम्प्लिकेशन रहेगा? हाइपरग्लाइसेमिया, ब्लड में शुगर, शुगर में सॉरी ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में कैंसर किस प्रकार फैलता है? तो मानव शरीर में कैंसर जो है वो लिम्फेटिक सिस्टम और ब्लड फ्लो के द्वारा फैलता है। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? डी। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, निम्न निम्नलिखित सभी निम्नलिखित सभी कारण स्तन कैंसर या फिर ब्रेस्ट कैंसर का जोखिम बढ़ाते हैं सिवाय एक के, एक को छोड़ करके। तो देखिए, शारीरिक व्यायाम न करना, शारीरिक व्यायाम यदि इंडिविजुअल नहीं करेगा तो इससे ब्लड कैंसर का कोई लेना देना नहीं है। ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, स्तन की स्वयं जांच करना ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन का सबसे उपयुक्त समय कब होता है? माहवारी के प्रथम दिन के सात से दस दिन के भीतर, मेंस्ट्रुएशन साइकिल के दौरान first day to first seventh day to tenth day, सातवें दिन से दसवें दिन के बीच। ठीक है, मान लीजिए एक तारीख से सात तारीख तक क्या है, ब्लीडिंग है, और सातवें दिन से दसवें दिन के बीच आप क्या कर सकते हो, ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 97, गर्भावस्था के दौरान तंबाकू सेवन से क्या हो सकता है? तो गर्भावस्था के दौरान यदि आप तंबाकू का सेवन करोगे, अल्कोहल कंज्यूम करोगे या टोबैको यूज़ करोगे तो बच्चे का वेट जो है वो कम हो जाएगा। 98, इंसुलिन इंजेक्शन सामान्यतः किसके लिए दिए जाते हैं? सभी को पता है, टाइप फर्स्ट डायबिटीज़ मेलाइटिस के ट्रीटमेंट के लिए, जिसको अपन इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ मेलाइटिस भी बोलते हैं, आप इंजेक्शन का यूज़ करते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्य मानव विकास के लिए प्रतिदिन आयोडीन की कितनी मात्रा की आवश्यकता होती है? सिंपल क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है। आयोडीन आपको रोजाना 100 टू 150 माइक्रोग्राम, ये देखिए ये एम सी जी माइक्रोग्राम आपको चाहिए होता है। ठीक है, और आज का अपना लास्ट क्वेश्चन क्या रहेगा, सर्वाइकल कैंसर से बचाव के लिए कौन सी वैक्सीन इस्तेमाल की जाती है?
तो सर्वाइकल कैंसर के बचाव के लिए human papilloma virus vaccine HPV vaccine ये अपन इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ये थे अपना Rajasthan CHO 2020 का पेपर, जो कि अपन ने पार्ट फर्स्ट और ये जो अपना पार्ट सेकंड है, इन दो पार्ट्स में अपन ने कंप्लीट किया है। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा वीडियो। और दूसरी बात कि यदि जो बच्चे Rajasthan CHO का प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको CHO से संबंधित गाइड यदि आपको परचेज़ करनी है या फिर किसी भी स्टेट के CHO के एग्जामिनेशन की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आपको यदि गाइड आपको थ्योरी या फिर एमसीक्यूज़ की जो गाइड आपको परचेज करनी है तो आप अमेजोन या फिर फ्लिपकार्ट पे जा करके वहाँ से ऑनलाइन मंगवा सकते हो। और इस पीडीएफ का लिंक जो है वो अपने को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद।
नर्सिंग ऑफिसर और सीएसओ के ओल्ड पेपर की पीडीएफ लेना चाहते हो तो प्ले स्टोर से mission high nursing notes app download कीजिए।